Hey guys, so today we will discuss about Indian aesthetics. अब तक हमने जितने भी थ्योरीज या क्रिटिसिज्म को कवर किया है वो सारे ही वेस्टर्न थे और आज की वीडियो में हम इंडियन एस्थेटिक कवर करेंगे। एस्थेटिक का मतलब होता है कलात्मक, मतलब कि इंडियन हमारे कुछ थ्योरीज थी, इंडिया में जो आर्ट थी, पोइट्री थी, लिटरेचर था, उसको किस तरीके से जज किया जा रहा था, उसका एनालाइज किस तरीके से किया जाता है। तो अब तक हमने जैसे कि बात करी, it's not a big deal कि हम हमने ऐसी बहुत सारी चीज़ों को देखा होगा कि एक वेस्टर्न फिलोसफी होती है versus eastern philosophy. Western philosophy को इम्पोर्टेंस दे देते हैं और ईस्टर्न फिलोसफी को हम कहते हैं इन्फीरियर है। लेकिन ये ऐसा है क्यों? क्योंकि हम भी अब तक वेस्टर्न फिलोसफी को ही पढ़ रहे हैं, वेस्टर्न क्रिटिकल थॉट्स पे ही हमारा कंसंट्रेट है। और हम यूँ कहें कि जो हमारा वेस्टर्न होता है, वेस्टर्न ने हमें इंस्लेव कर लिया है कि हमारे जो इंडियन, हमारी जो ईस्टर्न फिलोसफी है, थॉट्स हैं, हम उस चीज़ को इग्नोर कर रहे हैं। तो ये कोई बड़ी बात नहीं है कि हम एक को इग्नोर कर रहे हैं, एक को नहीं कर रहे हैं। दोनों के बीच में एक पार्टीशन हो गया है कि हम वर्सेस बोल रहे हैं, वेस्टर्न वर्सेस ईस्टर्न। तो हम इसमें ये देखेंगे कैसे कैसे हो रहा है और इसका रीज़न क्या था कि इसका रीज़न ये था कि जो पास्ट कुछ कपल्स थे, कुछ कपल सेंचुरीज थी लास्ट की, कि उसमें बहुत कम डेवलपमेंट हुआ था क्रिटिकल थॉट्स में या फिर थ्योरीज में बहुत कम डेवलपमेंट हुआ था अगर हम कंपेयर करें इन्हें वेस्टर्न के अकॉर्डिंग। लेकिन उससे पहले इंडियन में बहुत सारी ऐसी एस्थेटिक्स थी, बहुत सारी ऐसी मान्यताएं थी और बहुत सारी या फिर कुछ आइडियाज़ थे, थॉट्स थे, क्रिटिकल थॉट्स थे जो कि फेमस हैं और उन्हें कवर करेंगे। हम बात कर रहे हैं इंडियन एस्थेटिक की और अगर हम इंडियन एस्थेटिक की बात कर रहे हैं तो हम कहीं ना कहीं बात कर रहे हैं हिंदू एस्थेटिक की, कि क्योंकि हमारा जो इंडिया है वहाँ पर बहुत सारे रिलीजियस लोग रहते हैं और बहुत सारे कल्चर के लोग भी एग्जिस्ट करते हैं और कहीं ना कहीं जो वेस्टर्न एस्थेटिक है उसने बहुत सारा, बहुत ज़्यादा हमें इन्फ्लुएंस किया है, हमारे जो इंडियन थॉट्स थे उन सबको भी इन्फ्लुएंस किया है। और जो हमारा इंडियन एस्थेटिक है वो हम हिंदू एस्थेटिक भी बोल सकते हैं क्योंकि इसमें मेनली हिंदूज के बारे में हम देखेंगे। तो जो डेवलपमेंट था इंडियन व्यू का, इंडियन व्यू ऑफ आर्ट का, जो कि हिंदू है मेनली, जैसे कि मैंने आपको बता दिया। उसके बाद है अपना, हम अपना ट्रेडिशन भूल गए थे, हम इंस्लेव हो गए थे वेस्टर्न थ्योरीज की। वेस्टर्न थ्योरीज ऑफ आर्ट और लिटरेचर क्या है, उनके थ्योरीज कैसे हैं किसी भी लिटरेचर के लिए, वो कैसे किसी वर्क को जज कर रहे हैं, हम उन सबको कॉपी करने लगे थे। लेकिन हम अभी इंडियन एस्थेटिक की बात कर रहे हैं तो इन इन दोनों का कंपैरिजन है स्टार्टिंग में। उसके बाद हम बात करते हैं कि जो हमारी इंडियन एस्थेटिक है उसमें कुछ रिलीजियस फाउंडेशंस हैं, जैसे कि धार्मिक हमारी मान्यताएं हैं, परंपराएं हैं, कि जो इंडियन आर्ट है या फिर क्रिटिसिज्म है, कुछ भी चीज़ अगर आप लोगे तो आपको उसमें जो हमारा रिलीजियस फॉर्म मिलेगा, कंटेंट मिलेगा। एक वर्क अगर आप उठाते हो इंडियन तो आपको उसमें धर्म ज़रूर मिलेगा, चाहे वो उसकी फॉर्म के रूप में हो, चाहे वो उसके कंटेंट के रूप में हो। तो और जो हमारा इंडियन एस्थेटिक है उसमें कहीं ना कहीं स्पिरिचुअल बेस है कि मतलब स्पिरिचुअल चीज़ें हैं उसमें, कुछ स्पिरिट से रिलेटेड है, सुपर नेचुरल थिंग्स है, कंसेप्ट्स हैं, गॉड हैं, स्पिरिट है, इन सब के बारे में। फिर ये कहते हैं कि जो एस्थेटिक है हमारी वो सुपर नेचुरल बेस पर कैसे है। इसके लिए इन्होंने एग्जांपल दिया है कि जैसे कि हम बात करें कृष्ण की रासलीला गोपियों के साथ, तो इन्होंने कहा रासलीला को इन्होंने ब्रेक डाउन करके लिखा रसा लीला, और इसको इन्होंने कहा कि ये उसी तरीके से दिखती है, साउंड करती है जैसे कि हमारी Rasa theory है। रसा प्लस लीला मतलब कि रास लीला, और यहाँ पे इन्होंने कहा Rasa theory. अब बात आती है नॉन स्पिरिचुअल एक्सप्रेशंस क्या थे कि हमारे जो नॉन स्पिरिचुअल, स्पिरिचुअल में हमने बात करी गॉड से रिलेटेड, स्पिरिट से रिलेटेड, और नॉन स्पिरिचुअल में हम बात करें तो इंडियन एस्थेटिक की थ्योरीज जो कि इंद्रियों पर बेस है कि हमारी कितनी इंद्रियाँ होती हैं, हमारी सेंसेस कितनी होती हैं, और माया जो कि इंग्लिश में जिसे इल्यूजन बोला जाता है, जो थ्योरीज इन सब पे बेस है, इल्यूजन पे, इंद्रियों पे, मायाज पर। क्योंकि हम इंडिया की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर माया, ये इल्यूजन बहुत है, बहुत था भी, तो इनकी थ्योरीज इस चीज़ पर बेस थी। अगली बात होती है कि मिस्टिक फंक्शन क्या था। तो मिस्टिक की बात करें तो मिस्टिक का मतलब यहाँ पे इन्होंने यूज़ किया है मोक्ष के लिए, कि मोक्ष प्राप्ति, मोक्ष के लिए, मोक्ष प्राप्ति के लिए हमारे वर्क में किस तरीके से हम उस चीज़ को एनालाइज करेंगे या फिर उसे क्रिटिसाइज़ करेंगे, किसी पर क्रिटिसिज्म लिखेंगे, हमारी जो थ्योरी है वो कैसे कैसे बेस है। तो इसमें इन्होंने कहा मोक्ष प्राप्ति और मोक्ष, जैसे कि एक ब्रोंज, ब्रोंज आइकन की एक डांसिंग शिवा की मूर्ति मिली थी जब हड़प्पा सभ्यता की खुदाई हुई थी वहाँ पर, तो वो किस चीज़ का सिंबल है? वो सिंबल है cosmic rhythm of creation and destruction, Shiva की जो मूर्ति मिली थी वो। आगे बात आती है अब Rasa theory की। Rasa theory क्या है? तो Rasa theory जो थी ये फॉर्मुलेटेड बाय भरत मुनि है। इंग्लिश में भरता बोलते हैं, भरता मुनि, नाट्यशास्त्र ए लगा देते हैं पीछे, तो इन अगर हम हिंदी में बोले तो भरत मुनि फॉर्मुलेट किया था उनके एक वर्क में नाट्यशास्त्र में। और उसके बाद जो Rasa theory थी उसे कंटिन्यू किया भरत मुनि के बाद अभिनव गुप्ता ने अपने वर्क में ध्वन्यालोका में, जो उनका वर्क है। तो हम देखते हैं कि कैसे Rasa theory है और कैसे ये वर्क करती है। तो जो वर्ड रस है उसका मतलब होता है जो ओरिजिनली जहाँ से ये निकला है उसका मतलब है ड्रिंक, कोई ऐसी ड्रिंक जिसे भगवान पीते थे, ड्रिंक फॉर गॉड।
कि कोई भी गॉड हो, उन सब के लिए। तो वो जो उनकी ड्रिंक थी उसे कहते थे रसा, जो कि इसकी ओरिजिनल जहाँ से ये वर्ड निकला है। हम आगे की बात करें तो जो संस्कृत के जितने भी थ्योरीज रही हैं या फिर कुछ भी वर्क था, तो उसमें रसा का मतलब होता था कि हम बात कर रहे हैं किसी ड्रामा से रिलेटेड, किसी पोइट्री से रिलेटेड, वहाँ पर रसा का यूज़ किया जाता था, Rasa theory जो है हमारी उसका। तो ये बोलते हैं कि भरत मुनि के बाद, उनके आने के बाद से ये जो टर्म थी ये सिग्निफाई करने लग गई थी, सिग्निफाइड बन गई थी एस्थेटिक प्लेजर के लिए। सिग्निफायर होता है कि एक वर्ड जैसे कि रसा और सिग्निफाइड वो किस चीज़ को शो कर रही है, तो वो हो गया उसका सिग्निफाइड, जो कि यहाँ पे प्लेजर है। भरत मुनि के आने के बाद पहले ये गॉड के लिए यूज़ होती थी, फिर हुआ कि इसका कॉन्टेक्स्ट जो होगा वो ड्रामा और पोइट्रीज में होगा, और जब भरत मुनि आए तो तब से ये हो गया कि जो रसा है वो एक सिग्निफाइड है प्लेजर और थ्रिल के लिए। तो आगे वो बोलते हैं कि जैसे जब जो ऑडियंस है, रीडर है, स्पेक्टेटर है, वो कोई चीज़ देख रही है, कोई ड्रामा देख रही है, कोई पोइट्री सुन रही है, उस टाइम पे वो जो विटनेस कर रही है, जो हियर कर रही है, उस पोइट्री और ड्रामा को सुनने के लिए ये वो वाला प्लेजर है कि उसको सुनते टाइम उन्हें कुछ आनंद हुआ या फिर उन्हें डर लगा, उन्हें बुरा लगा या फिर उन्हें दया आई, टेरर है, तो ये सारी जो फीलिंग्स है वो सारी रसा है। तो आगे वो बोलते हैं कि ये जो ड्रामाज होते हैं, ड्रामा का इफ़ेक्ट होता है, इनके लिए किसी भी ड्रामा परफॉर्मेंस का मेन पर्पस क्या था कि वो अपने ऑडियंस में रसा को क्रिएट कर सके। और वो कहते हैं कि without rasa drama can not have appeal, कि बिना रस के, बिना किसी प्लेजर के, डर के कोई भी ड्रामा का कोई अपील नहीं है किसी भी रीडर्स के लिए, ऑडियंस के लिए, स्पेक्टेटर्स के लिए। आगे वो कहते हैं, वो क्लैरिफाई करते हैं अपने इस पॉइंट को एनालॉगी से। एनालॉगी होता है सिमिलैरिटी। उन्होंने कहा जैसे कि रस, जो कि हमने पहले बात करी, जो ड्रिंक के लिए यूज़ होती थी, तो उस-, उन्हो-, उसमें उन्होंने कहा कि जो ये रस है, ये कॉम्बिनेशन है हर्ब्स का, बहुत सारे द्रव्य इन्होंने वर्ड यूज़ किया, द्रव्याज और स्पाइसेस का, और उसके बाद ये रस बनता है। और इन्होंने कहा जो Rasa theory वाला जो ये रस यूज़ कर रहे हैं ड्रामा के लिए, कहा जैसे कि वो रस बनता है, सिमिलर तरीके से ये भी, ये जो रस है ड्रामा में, ये भी बहुत सारी चीज़ों के कॉम्बिनेशन से बनता है। बहुत सारे हमारे जो भाव होते हैं उनको मिलाने से ये रस उत्पन्न होता है, ये रस बनता है। जैसे बहुत सारी चीज़ों को मिलाने से, द्रव्यों को मिलाने से, मटेरियल मिलाने से फ्लेवर, ड्रिंक वाला जो रस है वो बनता है।
किसी वर्क को जज कर रहे हैं, आर्ट को जज कर रहे हैं, तो उसमें ये ये होना चाहिए, रस उत्पन्न होना चाहिए, रीडर्स का रिस्पॉन्स ऐसा हो, उन्हें डर लगे, फियर हो। लेकिन ये सब चीज़ें हमें पढ़ के ऐसा लगता है कि हमने ये पहले कहीं पढ़ा है। तो ये हमने पढ़ा था एरिस्टोटल के थ्योरी ऑफ कैथार्सिस में, परजुगेशन में, जब उन्होंने बताया कि कोई भी वर्क होता है, कोई भी रिटन वर्क है, लिटरेरी वर्क है, कोई ट्रेजेडी है, तो उसका मेन वर्क ये होता है कि वो अपने ऑडियंस में कैथार्सिस का एक इफेक्ट होता है कि वो ला सके कि कोई ट्रेजेडी, कोई वर्क देखते देखते जो ऑडियंस है, जो रीडर है, पढ़ते हुए उन्हें बुरा लगे, उन उन्हें डर लगे या डर लगे, उन्हें बुरा लगे, या फिर उन्हें कभी खुशी हो, कभी उन्हें पिटी हो, कभी उन्हें गुस्सा आए। तो ये जो सारे इमोशंस होते हैं ये एरिस्टोटल ने बताए थे अपनी थ्योरी में, और ये सिमिलर हैं बिल्कुल रसा थ्योरी की तरीके से। दोनों बहुत ही अलग हैं अपने अपने प्रोस्पेक्टिव से, लेकिन कुछ चीज़ें दोनों में सिमिलर हैं कि दोनों ही दोनों जो फिलोसफी थ्योरीज साइको और फिजियोलॉजिकल चीज़ों पे फोकस करती हैं, उस पे बेस करती हैं। साइको मतलब कि आपका मेंटल लेवल किस तरीके से वर्क करता है, किसी चीज़ को सुन के देख के आपके अंदर कैसे इमोशंस आते हैं, वो चीज़ पर बेस करती है दोनों ही थ्योरीज। भरत मुनि का जो एक्सप्लेनेशन था रसा का, रसा थ्योरी में जो उनका एक्सप्लेनेशन है वो सभी आंसर्स नहीं करता। बहुत सारी प्रॉब्लम्स ऐसी हैं जो रह जाती हैं जिनका आंसर वो नहीं दे पाते हैं अपनी थ्योरी में। तो आगे चलकर तो जो भट्टनायका हैं वो बहुत ही क्लियरली इस चीज़ को बोलते हैं कि जो रसा है, रसा का जो इफेक्ट होता है स्पेक्टेटर पर, ये डेवलप करता है इस थ्योरी को कि ये थ्योरी इसी पर बेस है कि उसका इफेक्ट कैसा होगा। और वो बोलते हैं कि जो पोइटिक लैंग्वेज है ये बहुत ही अलग है हमारी ऑर्डिनरी लैंग्वेज से, क्योंकि अगर ऑर्डिनरी लैंग्वेज की बात करें तो हमारे अंदर कोई भी इमोशन नहीं निकलेगा, लेकिन जो हमारी पोइट्री की लैंग्वेज है, पोइटिक लैंग्वेज है, उसमें लैंग्वेज को इस तरीके से मोल्ड किया जाता है कि बहुत सारी चीज़ें हमें बहुत अच्छी लगने लग जाती हैं। तो ये कहते हैं कि जो रसा की थ्योरी है ये एक सिस्टम है, एक सिस्टम ऑफ थियोलॉजी है, एक फिलॉसफी है। फिर आगे वो कहते हैं कि जो ये रसा है इसके ज़रिए थ्रू the रसा जो स्पेक्टेटर है वो अपने आप को कहीं ना कहीं देखता है, वो खुद को ये पाता है कि वो डिवाइन सोल से मिल गया है, परमात्मा जिसे इन्होंने वो नाम दिया है। और इससे वो अचीव करते हैं एक फ्लैश ऑफ ब्लिस, मतलब कि हाँ उसके बाद उन्हें थोड़ी सी खुशी मिलती है। तो इसे इन्होंने कहा स्वरूपानंद आनंद। उसके बाद हम बात करते हैं रसा थ्योरी और ज्विसास। ज्विसॉस ज्विसॉस का मतलब होता है ब्लिस। ये एक फ्रेंच वर्ड है जिसे रोलांड बार्थ ने कॉइन आउट किया था।
तो अगर हम बात करते हैं स्ट्रक्चरलिज्म की, अगर हम स्ट्रक्चरलिज्म बोल रहे हैं, पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म बोल रहे हैं, तब हमें पता चलेगा कि रोलांड बार्थ ने ये जो इनका वर्ड है जुइसॉस, उसके बारे में इन्होंने क्या कहा है। तो इन्होंने कहा है कि जो रीडर है, रीडर की फ्रीडम जो ऑपरेशन है, जैसे कि एक रीडर किसी बुक को रीड करता है तो उसके ऊपर एक ऑपरेशन होता है, एक सप्रेशन होता है कि ऑथर ने क्या चाहा था वो उसी चीज़ को पढ़े। तो उसने, इन्होंने कहा रोलांड बार्थ ने कि अगर रीडर इस चीज़ से फ्री हो जाता है, इस फ्रीडम है हो जाए उसे इस चीज़ से, तभी एक अच्छा वर्क निकल कर आएगा। तो इसके लिए इन्होंने कहा death, death of the author. हम फिजिकली बात नहीं कर रहे हैं कि ऑथर मर जाए, बल्कि हम यहाँ पर मेटाफिजिकल तरीके से बात कर रहे हैं कि जब हम सोचेंगे कि ये जो एक बुक है, ये जो नॉवल है, ये इसका कोई ऑथर नहीं है, इसका ऑथर मर गया है और अब जो रीडर है वो फ्री है उसको किसी भी तरीके से पढ़ने के लिए, तभी एक अच्छा वर्क निकल कर आएगा। और उसमें इन्होंने ये वर्ड दिया था जुएसॉस, जिसे इन्होंने ब्लिस कहा है। तो ये सोचते हैं कि जितने भी मॉडर्न नॉवेल्स हैं एज अ टेक्स्ट, जितनी भी ये टेक्स्ट हैं, नॉवेल्स हैं, ये रैप्चर है। रैप्चर मतलब खुशी होती है इन्हें पढ़ने से। तो ये बिल्कुल Rasa theory की तरह हो गया कि Rasa theory में भी यही है कि अगर आप कुछ पढ़ रहे हैं तो आपको कुछ आनंद आए, कुछ अच्छा लगे। तो इस दोनों थ्योरीज में ये है कि दोनों ही थ्योरीज जो हैं वो रीडर ओरिएंटेड थ्योरीज हैं। आगे बात करते हैं ध्वनि की। तो ध्वनि जिसे कॉइन आउट किया था आनंद वर्धना ने। तो सबसे पहले बात करते हैं ध्वनि। ध्वनि का मतलब क्या होता है? ध्वनि का लिटरल मतलब होता है साउंड। जैसे कि हम कुछ बोलते हैं तो साउंड आती है, लेकिन यहाँ पर ये इस चीज़ से डील नहीं कर रहा है, फंक्शन ऑफ साउंड से डील नहीं कर रहा है। जैसे कि हमने कहा कि लिटरल मीनिंग साउंड है, लेकिन ये उस साउंड से मतलब नहीं है हमें, इस ध्वनि से। ये जो ध्वनि का कंसेप्ट है, जो ध्वनि की थ्योरी है, यहाँ पर हमें साउंड नहीं देखना है। तो ये जो थ्योरी थी सबसे पहले दी गई है आनंदवर्धन ने, आनंदवर्धना ने। इसमें इन्होंने कहा कि ध्वनि प्लस आलोका, ध्वनि आलोका। जो ध्वनि थ्योरी थी ये कंसिडर करती है इनडायरेक्टली जो मीनिंग्स आते हैं, सजेस्टिवली आते हैं, जैसे कि कोई वर्ड है उस वर्ड को छोड़कर उसका कोई और मतलब निकल कर आए, तो ये ध्वनि थ्योरी उस चीज़ को कंसिडर करती है। जैसे कि कुछ फीचर्स होते हैं लिटरेरी टेक्स्ट, अगर हम बात करें तो लिटरेरी टेक्स्ट जो है वो और चीज़ों से अलग है। जैसे कि हमारी लिटरेरी टेक्स्ट में नॉवेल्स की बात करें, पोइट्रीज़ की बात करें, और ये जो है ये हमारी साइंटिफिक बुक से अलग है। लिटरेरी टेक्स्ट में एक मतलब का दूसरा मतलब हो सकता है, साइंटिफिक में नहीं हो सकता है।
तो इसमें इन्होंने कहा कि जो रसा का जो इफ़ेक्ट है, इसे इन्होंने कहा कि ये अलंकार है। अलंकार का मतलब होता है फिगर ऑफ स्पीच, जैसे कि हमारे मेटाफर होते हैं, सिमिली होती है, ये सारे वर्ड एक कुछ और बोलते हैं और कुछ और इंटेंड करते हैं। अगर हम मेटाफर की बात करें, the world is my oyster, तो मैं कुछ और बोल रही हूँ लेकिन मैं बताना कुछ और चाहती हूँ। She was on her peak, कहाँ पर उसकी जो सफलता थी उस पर। तो ये जो एक तरीका होता है बोलने का कि किसी और वर्ड को यूज़ करके किसी और वर्ड को इंटेंड करना। तो ध्वनि की थ्योरी में यही था। इसमें इन्होंने अलंकार के बारे में बात करी। आगे वो बात करते हैं कि जो ये जो है ध्वनि की जो थ्योरी थी आनंद वर्धना ने, आनंद वर्धन ने जो दी थी, तो ये स्ट्रक्चरल एनालिसिस है इनडायरेक्ट मीनिंग्स का, जो कि फिगर ऑफ स्पीच है कि जितने भी इनडायरेक्ट मीनिंग है उनका एक स्ट्रक्चर तरीके से एनालाइज किया जाए। तो उसके लिए उन्होंने कहा कि जो ध्वनि है ये यूनिवर्स ऑफ सजेशंस है, कि इसमें बहुत सारे सजेशंस हो सकते हैं। और जो ये काव्य है, जो पोइट्री है, जो भी काव्य और पोइट्री लिखी जाती है, इसकी जो सोल है वो ध्वनि ही है। क्योंकि आप पोइट्री में अगर हम बात करें तो ध्वनि के हिसाब से ही एक पोइट्री बिल्डअप होती है कि मैं कुछ और बोलना चाहती हूँ और मैं कोई और इजी सा वर्ड यूज़ कर रही हूँ या फिर मैं कुछ टिपिकल सा वर्ड यूज़ कर रही हूँ किसी अच्छी चीज़ को दिखाने के लिए, नहीं नेचुरल चीज़ को दिखाने के लिए। तो ये जो ब्यूटी है, ब्यूटी की जो पोइट्री की ब्यूटी है वो ध्वनि है, जैसे कि हम फिगर ऑफ स्पीच बोलते हैं, ये वो है। आगे कि जैसे कि कुछ इन्होंने जो ध्वनि का मतलब दिया वो अलग था, लेकिन जो कुछ ग्रामेरियन थे, कुछ ग्रामर के कुछ लोग थे, फेमस पर्सन्स थे, इनसे पहले उन्होंने इसका कंसेप्ट बहुत अलग सा दिया था। उन्होंने कहा जो ध्वनि है वो एक साउंड स्ट्रक्चर है शब्द का, शब्द मतलब कि वर्ड का एक स्ट्रक्चर है, साउंड स्ट्रक्चर है। और कुछ ने कहा था कि इसे डिनोट करने के लिए यूज़ करते हैं सिमेंटिक एस्पेक्ट ऑफ शब्दा। सिमेंटिक का मतलब होता है साइन सिस्टम, कि किसी भी लैंग्वेज का वर्ड का साइन क्या है। आप एक एक वर्ड पकड़ कर उसका मतलब समझने की कोशिश करें तो वो होता है सिमेंटिक एस्पेक्ट। तो उसके लिए कुछ नहीं यूज़ किया था। And I really hope that you like the video, and if you like the video then make sure that you hit the like button and do subscribe my channel. Thank you.